दोस्तों, DG India में आपका बहुत स्वागत है और आज इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा जेएएन की सेलरी के बारे में कि राजिस्तान में जुनिएर इंजिनियर की सेलरी कितνी होती है और इस वीडियो में आपको सेलरी के बारे मैं सब कुछ बताने वाला हूँ हर एक वो चीज कवर करूँगा जो कि salary को affect करती है और इस वीडियो को पूरा देखने के बाद में JN की salary को लेके कोई भी doubt आपके दिमाग में नहीं रहने वाला है सब कुछ clear हो जाएगा तो इस वीडियो में cover करूँगा कि probation period के दोरान कितनी salary मिलती है इसके अलवा कौन-कौन से allowances मिलती है gross salary कितनी होती है क्या-क्या कटोतियां होती है और कटोतियां अटाने के बाद में enhanced salary कितनी होती है और increment कितना होता है हर साल तो ये सारी चीज़े इस टूडियो में cover करूँगा तो अब स्टार्ट करते हैं और सबसे पहले देखते हैं यहाँ पे pay level तो junior engineer को रास्तान में pay level के level 10 में रखा गया है age पर 7 pay commission और 6 pay commission की अगर बात करें तो grade पे 3600 की होती है junior engineer की जिसको कनिष्ट अभियनता भी कहा जाता है अब बात करेंगे probation period के दोरान की तो probation period 2 साल का होता है और इस period के दोरान आपको fixed salary मिलती है कोई भी allowance नहीं दिया जाता है ठीक है तो जो fixed salary होती है वो है 23,700 रुपे 2 साल तक और इसमें कुछ कटोती भी होती है वो होती है NPS के तहत जैसे ही आप कोई भी government job join करते हो आपको NPS का एक account open करवा दिया जाता है ठीक है National pension scheme इसकी full form है तो इसमें एक आपका account open करवा दिया जाता है और हर महिने आपकी salary में से 10% करता है और इस account में जमा होता है और जितना 10% यह है 2370 रुपे 10% इतना ही government भी आपके account में add करती रहती है ठीक है यानि कि 12 लाब यहाँ पे आपको मिलता है 2370 रुपे प्लस 2370 रुपे यानि कि दोगुने पेसे आपके account में जमा होते रहते हैं NPS के account में जिसका फाइदा आपको retirement के समय दिया जाता है ठीक है तो यहाँ पे probation period के दुरान जो आपके net salary है जो आपके account में आती है हर्माई ने वो हो गई 21,330 रुपे ठीक है fix pay में से NPS गठा दिया तो 21,330 रुपे यहाँ पे net salary हो गई जो की 2 साल तक आपको मिलेगी जैसे ही आपका probation period complete होगा तो आपको pay level 10 के अनुसार basic पे मिलेगी जो की है 33,800 रुपे यह आपकी basic पे हो गई इसके अलावा आपको सारे allowances मिलेंगे जिसमें सबसे पहले है DA यानि कि महंगाई बत्ता जिसकी वर्तमान rate है 31% तो यहाँ पे category में divide किया गया है Y और Z cities यहाँ पे देख सकते हो तो जो Y cities है उनमें सिर्फ 5 सहर आते हैं जिनमें है जैपूर, जोदपूर, बिकानेर, कोटा और अजमेर ठीक है तो इन 5 सहरों में अगर आपकी posting है तो आपको मकान किराय बत्ता है जो वो 18% मिलेगा 18% आपकी basic का ठीक है और अगर इसके अलावा कहीं भी आपकी posting है राजस्तान में तो आपको 9% आपकी basic का मकान किराय बत्ता मिलेगा तो यहाँ पे मैंने calculate कर लिया है अगर आपको Y cities में posting मिलती है तो 6,044 रुपे आपको मकान किराय बत्ता मिलेगा इसके अलावा और कहीं भी posting है तो 3,042 रुपे आपको मकान किराय बत्ता मिलेगा तो अब जो आपकी total salary हो जाएगी यह सारे allowances जोड देने पर तो जो gross salary आपकी है वो हो गई 47,320 रुपे Z cities के लिए और अगर आपकी posting जो 5 सहर है वाई cities जो है रास्तान में उन में है तो आपकी salary हो जाएगी 50,362 रुपे ठीक है तो यह gross salary है यह आपके account में नहीं आएगी इसके अलावा कुछ कटोतियां भी इसमें होगी तो उनकी भी चर्चा कर लेते हैं तो आगे बढ़ते हैं तो यहाँ पे मैं आपको बता देता हूँ क्या-क्या कटोतियां आपकी salary में से होगी तो यहाँ पे सबसे पहले तो है NPS के तहट जो आपका account open होगा उसमें अब भी 10% कटेगा probation के बाद में भी लेकिन अब जो 10% है वो basic और DA दोनों का मिला के होगा तो हैर मैंने आपकी salary से 428 रुपे कटेंगे और आपके NPS के account में जमाओंगे और इतना ही amount government भी आपके NPS के account में जमा करेगी इसके अलावा SI के तहट आपके cut-off ती होगी वो है 2200 रुपे जैसे ही आप government job join करते हो वैसे यह आपका एक insurance कर दिया जाता है government की तरब से और यह उसी insurance का premium है 2200 रुपे जो कि आपकी salary से भरा जाता है ठीक है इसका भी फाइदा आपको retirement के बाद में मिलता है और यहाँ पर जो last है वो है RGHS रास्तान government health scheme इसके तहत 330 रुपे हर मैंने आपके account से करते है जिससे कि आपको free health services दी जाती है ठीक है उसके लिए यह 330 रुपे है तो free health services आपको इसके बदले मिलती है वो भी अच्छी बात है तो जो total deduction होगे total cut outियां होगी 6958 रुपे यह total amount है जो हर मैंने आपके account से कटेंगे तो यह अगर आपकी gross salary में से गठा दी जाए तो आपकी जो net salary है वो यहाँ पे हो जाती है 40,362 रुपे यह है जेट cities के लिए और जो 5 रुपे मैंने आपको बताया थे जेपूर, जोदपूर, विकाने, आजमेर और कोटा उनके लिए है 43,404 रुपे ठीक है, तो यह आपकी salary है जो कि आपके account में आईगी आपके account में हर मैने credit होगी जैसे ही probation period complete हो जाएगा वे से ही ठीक है, तो यह बात होगी यहाँ पे salary की, अब इस salary में increment कितना होता है हर साल, वो भी मैं यहाँ पे आपको बता देता हूँ, तो यहाँ पे increment आप देख सकते हो, हर साल आपके basic में increment होता है 3% का starting में जैसे ही आपका probation period complete होगा 33,800 रुपे आपकी basic पे होगी जो कि अगले साल बढ़के यह हो जाएगी 34,800 रुपे और उससे अगले साल हो जाएगी 35,800 रुपे इस परकार से यह बढ़ती रहेगी, इसके बाद होगी 36,900 रुपे, इस परकार यह बढ़ती रहती है, इसके अलावाद जो DA आपको मिलता है, महेंगाई बता, उसमें भी हर साल दो बार increment होता है जो की होता है एक बार जनवरी में और दूसरी बार होता है जुलाई में तो यह भी अभी रेशो लगबग लगबग 3 और 4 परसेंट का चल रहा है, कभी 3 परसेंट बर जाता है कभी 4 परसेंट बर जाता है वरतमान में तो जो total increment हर साल आपकी salary में देखने को मिलेगा वो लगबग 10% का होगा तो 10% आपकी salary में इजाफ़ आपको देखने को मिलेगा यानि कि जो मैंने आपको net salary अभी बताई है ये जो salary है वो minimum salary है जो कि आपको मिलनी ही है वर्तमान में और जब तक आप join करोगे जैसे ही आप exam clear करके और join करोगे तब तक और भी यहाँ पर DA बढ़ जाएगा और भी कौन-कौन से बत्तों की rate में इजाफ़ा हो जाएगा तो आपको इससे तो ज़्यादा ही salary मिलेगी तो बहुत ही अच्छी salary है यहाँ पर आप देख सकते हो junior engineer के लिए और junior engineer के लिए promotion भी बहुत ही अच्छे है जो कि मैं आपको next वीडियो में बताऊँगा जो profile और promotion के बारे में बहुत ही अच्छी career growth है junior engineer के लिए कनिष्ट अभियंता के लिए और इसके लिए आप जुट जाएं तयारी करने में अभी से क्योंकि vacancy आ चुकी है और आती रहती है हर साल लगबग लगबग तो आप तयारी में लग जाएं junior engineer की बहुत ही अच्छी job है बहुत ही अच्छी salary है और बहुत ही अच्छा promotion है साथ ही आपका जो profile इसमें क्या रहेगा काम केसा होता है केसा वहाँ पर environment होता है और promotion के क्या क्राइटेरिया है वो आपको next video में देखने को मिल जाएंगे तो हमारे चैनल से जुड़े रहे हैं जिससे कि आपको सारी information मिलती रहे government job से regarding thank you friends, thanks watching this video